अस्सलाम वालेकुम students, I am Rimsha Sehar, your on screen chemistry instructor from tutoria.pk। Students आगे चलते हैं, अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं आपके चैप्टर में, that is environmental chemistry. Students आपको अच्छी तरह से पता है कि आपके एटमॉस्फेयर के अंदर जो पोल्यूशन कॉज होता है वो पोल्यूटेंट्स की वजह से होता है। अब स्टूडेंट्स ये जो पोल्यूटेंट्स होते हैं ये प्राइमरी भी होते हैं, सेकेंडरी भी होते हैं, एज यू नो। अब स्टूडेंट्स ये जो प्राइमरी पोल्यूटेंट्स होते हैं ये in the form of carbon monoxide होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं, और स्टूडेंट्स ये मुख्तलिफ कंपाउंड्स के साथ मिल के आपके पास सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स जनरेट करते हैं। जैसे स्टूडेंट्स आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड है, किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ रिएक्ट करेगा तो आपके पास पर ऑक्सीएसिटाइल नाइट्रेट जनरेट कर सकता है, आपके पास वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या डिफरेंट एरोमेटिक आप सब्सटीट्यूटेड एरोमेटिक जनरेट कर सकता है। तो यानी कि आपके पास इस तरह से सेकेंडरी पोल्यूटेंट जनरेट कर सकते हैं in the form of nitric acid, जिसमें आपके पास जो नाइट्रिक ऑक्साइड्स होती हैं वो आपके पास ऑक्सीजन के साथ या वाटर के साथ रिएक्ट करके आपके पास रिस्पेक्टिव जो हैं वो एसिड्स जनरेट कर रहे होते हैं, यानी कि सेकेंडरी पोल्यूटेंट्स आपके पास जनरेट हो रहे होते हैं। अब स्टूडेंट्स यानी कि हमने हमारा पॉइंट ये है, हमने ये डिस्कस करना है कि ये आपके पास जो प्राइमरी पोल्यूटेंट्स होते हैं ये कहाँ से आते हैं, जो कि आपके पास कलेक्टिवली एयर पोल्यूशन कॉज। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम डिस्कस कर लेते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड की आपके पास नेचुरल सोर्सेज क्या हैं और ह्यूमन एक्टिविटीज़ उससे रिलेटेड कैसे जनरेट कर रही हैं हमारी एनवायरनमेंट के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ये आपके पास कलरलेस गैस होती है। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप ये भी याद रखेंगे कि ये आपके पास एयर से ज़्यादा लाइट होती है और इसकी कंसंट्रेशन point zero three parts पर मिलियन एटमॉस्फेयर में होती है, जो कि नॉर्मल समझी जाती है। लेकिन स्टूडेंट्स आपकी कॉन्टीन्यूसली वॉल्केनिक एरप्शन जो कि नेचुरल होती है, आपकी जो नेचुरल गैस एमिशन होती है उसके प्रोसेस के थ्रू, या नेचुरली अगर स्टूडेंट्स आपके कहीं फॉरेस्ट फायर जनरेट हो गई है तो आपके एनवायरनमेंट के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड की जो कंसंट्रेशन है ट्रेस एलिमेंट से थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी कि कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है किसी भी नेचुरल प्रोसेस के नतीजे में, जो कि आपके नेचर को या एनवायरनमेंट को किसी तरह से भी कंबशन की तरफ लेके जा रहा होता है। उसके अलावा स्टूडेंट्स जब हम बात करते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ की तो 75% कार्बन मोनोऑक्साइड आपके पास किसी तरह की भी कंबशन जो कि ह्यूमन एक्टिविटी प्रोवाइड कर रही है, तो स्टूडेंट्स आपके पास होता ही है कि किसी भी ह्यूमन एक्टिविटी के नतीजे में जो भी कंबशन हो रही होती है वो आपके पास कार्बन मोनोऑक्साइड लाजमी जनरेट करती है। आपका इंजन हो जाए, इंटरनल कंबशन इंजन हो जाए, उसके अलावा स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि आपके जितने भी आपकी इंडस्ट्रीज़ वर्क कर रही हैं स्टूडेंट्स वहाँ पर ज़रूर कंबशन होती है और कंबशन के नतीजे में आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज़ होती है, डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी आपके एटमॉस्फेयर में आते हैं, उसके साथ साथ कार्बन मोनोऑक्साइड का भी कंसंट्रेशन आपके एनवायरनमेंट के अंदर बढ़ता चला जा रहा है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक सस्पिशियस बात जो कार्बन मोनोऑक्साइड से रिलेटेड है वो ये है कि अगर किसी खास एनवायरनमेंट के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड की कंसंट्रेशन नॉर्मल से ज़्यादा हो जाए या बढ़ने लगे तो स्टूडेंट्स होता क्या है कि कार्बन मोनोऑक्साइड की कैपेबिलिटी होती है कि वो आपके पास हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड कर जाता है ज़्यादा अच्छे तरीके से as compare to that of oxygen, और एज अ रिजल्ट आपके पास जनरेट करता है कंपाउंड जिसको आप कहते हैं कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन।
हीमोग्लोबिन। अब स्टूडेंट्स ये जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन होता है ये आपके पास ज़्यादा तेज़ी से जनरेट होता है as compare to that of oxy haemoglobin. जैसे ही आपके एनवायरनमेंट में आपकी सराउंडिंग्स के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने लगी है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जल्दी जल्दी बनता जाएगा क्योंकि बाइंडिंग कैपेसिटी ज़्यादा है कार्बन मोनोऑक्साइड की हीमोग्लोबिन के साथ as compare to that of oxygen. तो एज अ रिजल्ट क्या होता है कि स्टूडेंट्स आपका जो हीमोग्लोबिन है उसका स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाता है, वो आपके पास ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाता, जिसकी वजह से स्टूडेंट सफोकेशन होती है एट लोअर कंसंट्रेशन, और कंसंट्रेशन बढ़ जाए, आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड की कंसंट्रेशन के अंदर एक्सपोज रहे तो स्टूडेंट्स उससे आपसे आपकी डेथ भी हो सकती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप क्या करते हैं कि इस सिचुएशन को रिवर्स करने के लिए आप क्या करते हैं कि अगर आपके पास कोई पेशेंट ऐसा आ गया है जिसके अंदर ब्लड लेवल या आपके पास ब्लड ऑक्सीजन लेवल बहुत कम हो गया, वो सफोकेट कर रहा है, तो आप क्या करते हैं बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन उसे प्रोवाइड करते हैं ताकि आपकी जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है ये आपके पास इसका जो रिएक्शन है वो रिवर्स हो और आपके पास दोबारा से ऑक्सी हीमोग्लोबिन जनरेट हो और आपका जो पेशेंट है वो सर्वाइव कर सके। तो ये स्टूडेंट्स आपके पास इसकी हार्मफुल इंप्लीकेशंस हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स आपके पास जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो आपकी बॉडी के अंदर जाके इरिटेंट के तौर पर भी काम कर सकता है, आपका ये आई इरिटेंट है। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि आपको ब्रीदिंग या रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो हैं वो कॉज करता है। जैसे कि स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि आपके सामने वोल्केनिक करप्शन का फिनोमेना है जो कि नेचुरली कार्बन मोनोऑक्साइड आपके एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज करता है। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप जो अपने किचन्स के अंदर कंबशन कर रहे होते हैं उससे रिलेटेड भी स्टूडेंट्स आपके पास क्या होता है, ना सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा होता है बल्कि साथ में आपके पास कुछ ट्रेस अमाउंट में आपके पास कार्बन मोनोऑक्साइड भी जनरेट हो रहा होता है। देन स्टूडेंट्स आगे चलते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स को डिस्कस कर लेते हैं। अब स्टूडेंट्स जब नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के आगे एक्स लिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि we mean nitrogen monoxide, nitrogen dioxide. अब ये स्टूडेंट्स आपके पास मेन नाइट्रोजन की गैसेज हैं जो कि एग्जिस्ट कर रही होती हैं आपके एटमॉस्फेयर के अंदर। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि आपके पास नेचुरली नाइट्रोजन के जितने भी ऑक्साइड्स हैं वो बैक्टीरियल एक्शन के थ्रू प्रोड्यूस होते हैं आपके एनवायरनमेंट के अंदर। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि जब भी आपके पास वोल्केनिक करप्शन की कंडीशंस होती हैं तो होता क्या है एटमॉस्फेयर में तो नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है अबाउट 78%। तो होता क्या है कि आपके पास उस टाइम पे आपकी जो वोल्केनिक इरप्शन हो रही है इतना ज़्यादा टेम्परेचर प्रोवाइड होता है एटमॉस्फेयर को या एयर को कि क्या होता है कि आपके पास नाइट्रोजन और ऑक्सीजन आपस में रिएक्ट करते हैं, हालांकि दोनों इनर्ट होते हैं उस लेवल पे, या नाइट्रोजन खास करके बहुत ज़्यादा इनर्ट है owing to the three equivalent bonds. अब स्टूडेंट्स क्या होता है कि आपके पास ये रिएक्ट कर जाते हैं हाई टेम्परेचर कंडीशंस के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड के अंदर। देन स्टूडेंट्स इसकी फर्दर ऑक्सीडेशन हो तो ये आपके पास कन्वर्ट हो सकती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के अंदर। और स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि यही नाइट्रोजन डाइऑक्साइड आपके पास रिएक्ट करती है वाटर के साथ और नाइट्रिक एसिड जनरेट करती है जो कि आपके पास फर्दर एसिड रेन का कॉज बनता है। तो स्टूडेंट्स ये हो गई। उसके अलावा स्टूडेंट्स आपके पास जब भी इलेक्ट्रिकल डिस्चार्जेस आपके एटमॉस्फेयर में हो रहे होते हैं वहाँ पे भी आपके पास नाइट्रोजन ऑक्सीजन आपस में रिएक्ट करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स एक टर्म्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी जो कि रिलेटेड है नाइट्रोजन की ऑक्साइड्स के साथ या बहुत सारी गैसेस के साथ रिलेटेड है, उसको हम कहते हैं रेजिडेंस टाइम। अब स्टूडेंट्स फॉर रेजिडेंस टाइम जो है वो वो टाइम है जब तक कोई भी गैशियस मॉलिक्यूल किसी भी डिफरेंट फॉर्म में कन्वर्ट होने से पहले एटमॉस्फेयर के अंदर एग्जिस्ट कर सकता है। अब स्टूडेंट्स वो जो रेजिडेंस टाइम है वो नाइट्रिक ऑक्साइड के लिए फोर डेज है, जबकि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के लिए थ्री डेज है। अब स्टूडेंट्स अगर आपके पास इस रेजिडेंस टाइम के दौरान नाइट्रोजन फर्दर किसी सेकेंडरी नाइट्रोजन की ऑक्साइड्स किसी फर्दर सेकेंडरी पोल्यूटेंट में कन्वर्ट नहीं होती तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन स्टूडेंट्स फर्दर ये होता है कि आपके पास इस रेजिडेंस टाइम के दौरान ये किसी ना किसी सेकेंडरी पोल्यूटेंट के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। तो स्टूडेंट्स ये हो गई आपके पास रेजिडेंस टाइम से रिलेटेड। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि आपके पास नाइट्रोजन की ऑक्साइड्स जो हैं वो एटमॉस्फेयर में ह्यूमन एक्टिविटीज़ के थ्रू कैसे प्रोड्यूस होती हैं। आपके पास स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि हमने डिस्कस किया था कि आपके पास फोटोकेमिकल स्मॉग का पार्ट होती है नाइट्रोजन की ऑक्साइड्स। उसके अलावा स्टूडेंट्स इंटरनल कंबशन इंजन जो होता है वो भी रिलीज कर रहा होता है। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि आपकी जो फैक्ट्रीज होती हैं, जितनी भी इंडस्ट्री है स्टूडेंट्स आपकी, वो जब भी अपना अपनी गैसेस रिलीज करती है, एग्जॉस्ट गैसेस रिलीज करती है, तो उसमें एक कंसंट्रेशन नाइट्रोजन और उसकी ऑक्साइड्स की प्रेजेंट होती है। देन स्टूडेंट्स आगे चलते हैं, सल्फर की ऑक्साइड्स को डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपकी एटमॉस्फेयर के अंदर जो सल्फर की ऑक्साइड्स हैं उनका तकरीबन 67% प्रोड्यूस होता है as a result of volcanic eruption, यानी कि आपके पास 67% वॉल्केनिक एरप्शंस के थ्रू जो होता है रिलीज होता है सल्फर ऑक्साइड्स का एटमॉस्फेयर के अंदर, यानी कि ज़्यादातर नेचुरल कंट्रीब्यूशन है इसके अंदर। देन स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि आपके पास जो कोल है, आपके पास नेचुरल कोल या गैस प्रेजेंट है, उसमें कंसंट्रेशन सल्फर की प्रेजेंट होती है। आप क्या करते हैं कि कंबशन जब होती है कोल की तो उसमें क्या होता है कि सल्फर जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके सल्फर की ऑक्साइड्स जनरेट करता है। और स्टूडेंट्स आप याद रखें कि आपके नॉलेज में होगा कि सल्फर की ऑक्साइड्स होती हैं वो बाद में सल्फ्यूरिक एसिड भी बनाती हैं, जो कि फर्दर आपके पास एसिड रेन का भी कॉज बनती हैं। देन स्टूडेंट्स आपके पास सल्फर ऑक्साइड्स को की ज़्यादा कंसंट्रेशन होना आपकी एटमॉस्फेयर के अंदर ट्रेस में भी आपको क्या है इरिटेंट के तौर पे एक्ट करती हैं। उसके अलावा स्टूडेंट सल्फर ऑक्साइड्स जो होती हैं उनकी फोल स्मेल होती है या पंजेंट स्मेल होती है, जिसकी वजह से ये आपकी जो आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, उसके अलावा स्टूडेंट्स आपका जो आईज होती हैं उनके लिए ये इरिटेंट के तौर पर काम करते हैं। देन स्टूडेंट्स हाइड्रोकार्बन्स को डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडेंट्स आपके पास जो हाइड्रोकार्बन्स हैं वो आपकी एटमॉस्फेयर के अंदर प्रेजेंट होते हैं। जो लोअर हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो वेपर्स की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। अब स्टूडेंट्स ये जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं ये भी आपके पास कंबशन के थ्रू ही प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें नेचुरली तो पैडी राइस फील्ड्स जो होती हैं वो मीथेन प्रोड्यूस करती हैं। अब स्टूडेंट्स ये जो मीथेन प्रोड्यूस होता है पैडी राइस फील्ड्स के थ्रू, स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि इस मीथेन का जो रेजिडेंस टाइम होता है ये थ्री टू सेवन ईयर्स होता है, यानी कि एक एवरेज आपके पास जो मीथेन का मॉलिक्यूल है वो थ्री से सेवन ईयर्स लेगा एक एटमॉस्फेयर में से रिमूव होने के लिए। यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास as a result of combustion जो हाइड्रोकार्बन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं या ह्यूमन एक्टिविटीज़ के थ्रू आपके पास जो हाइड्रोकार्बन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं वो स्टूडेंट्स आपके पास आपकी एटमॉस्फेयर के अंदर एक अच्छे खासे टाइम तक रिजाइड कर रहे होते हैं। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपके पास जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं या आपका जो एयर को भी नुकसान, एयर के लिए भी आपके डेंजरस होते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स आपका जो वाटर ट्रीटमेंट का प्रोसेस होता है उसमें भी ये हिंड्रेंस कॉज करते हैं। तो स्टूडेंट्स इस हद तक कि आपके पास डेंजरस होते हैं। ह्यूमन एक्टिविटीज़ की बात करें तो स्टूडेंट्स आपके पास जो कंबशन है वो मेजर रोल प्ले करती है टूवर्ड्स द supply of hydrocarbons into that of your atmosphere. Thank you.